दोस्तों, आप किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो क्रेडिट कार्ड लेने पर ज्वाइनिंग फीस साथ ही एनुअल फी पे करना होता है। लेकिन यदि आप AU small finance bank का क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो क्रेडिट कार्ड लेने पर ना तो कोई आपको ज्वाइनिंग फी लगेगा और ना ही कोई आपको एनुअल फी पे करने की जरूरत पड़ती है। आज की इस video में आपको हम AU small finance bank के लीड क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पर बता दूं कि AU small finance bank के लीड क्रेडिट कार्ड लेने पर काफ़ी सारे ऑफर देखने को मिलता है। जैसे कि आप इस कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको उस पर छूट दिया जाता है। इसके अलावा आप इस कार्ड के माध्यम से कोई भी खर्च करते हैं तो आपको उस पर रिवार्ड पॉइंट दिया जाता है। इसके अलावा यह कार्ड लेने पर और भी आपको ऑफर देखने को मिलता है। तो आप लोग किस तरह से AU small finance bank के लीड क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, चलिए आपको हम कंप्लीट डिटेल में दिखाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर कार्ड अप्लाई करने से पहले हम इस कार्ड के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। इसके बाद हम कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको बताएंगे। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं यह AU small finance bank का लीड क्रेडिट कार्ड है। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इस कार्ड का फीचर और बेनिफिट के बारे में दिया हुआ है। जैसे कि आप इस कार्ड के माध्यम से रिटेल स्पेंड करते हैं तो आपको यहाँ पर पाँच परसेंट या फिर दो परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। इसके अलावा आप इस कार्ड के माध्यम से चार सौ रुपये से लेकर के पाँच हज़ार रुपये तक फ्यूल भराते हैं तो आपको यहाँ पर एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव किया जाएगा। इसके अलावा आप इस कार्ड के माध्यम से ट्रेवल, डाइनिंग, ग्रोसरी या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस कार्ड के बारे में और भी बेनिफिट दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए यह कार्ड का सबसे बड़ी बात है, यहाँ पर एनुअल ऑब्लिक रेनुअल फी, तो यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ टाइम फ्री लिखा है, यानी कि यह credit card life time free credit card है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं लिखा है AU lit credit card is lifetime free credit card. तो इस क्रेडिट कार्ड के लिए आपको ना तो कोई ज्वाइनिंग फी लगेगा और ना ही कोई आपको एनुअल फी लगेगा। चलिए अब आप इस कार्ड को किस तरीका से अप्लाई करेंगे आपको हम लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। दोस्तों, मैंने video के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करेंगे तो इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए एयू बैंक का क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए आ गया है। सबसे पहला यहाँ पर है मोबाइल नंबर, तो आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप करेंगे। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद अब आगे का प्रोसेस होगा। अब यहाँ पर देखिए पैन नंबर फिलअप करने के लिए आ गया, तो आप यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर फिलअप करेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर पैन नंबर फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है।
अब यहाँ पर देखिए आधार नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना आधार नंबर फिलअप करेंगे। यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप करेंगे। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब जो भी आपके आधार कार्ड में डिटेल दिया गया है यहाँ पर वह डिटेल शो करता है, जैसे कि यहाँ पर सिटी, साथ ही यहाँ पर स्टेट, इसके बाद यहाँ पर है एम्प्लॉयमेंट टाइप, आप इस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे आप क्या काम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर है salaried, self employed, self employed professional, student और रिटायर। तो आप यहाँ पर अपनी मर्जी से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए credit card delivery address select करने के लिए आ गया है, तो जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस दिया गया है यहाँ पर वह एड्रेस वो करता है। यदि आप दूसरा किसी एड्रेस पर क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं तो नीचे में देखिए लिखा है ऐड अनदर एड्रेस, आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। चलिए हमारे आधार कार्ड में जो भी एड्रेस दिया गया है हम इसी एड्रेस पर क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेते हैं आधार एड्रेस को। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर टाइटल और जेंडर ऑटोमेटिक फिलअप हो गया है। इसके बाद यहाँ पर नेम ऑन क्रेडिट कार्ड, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो भी आप क्रेडिट कार्ड पर नाम प्रिंट किया हुआ चाहते हैं आप यहाँ से वह नाम सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मदर्स मेडन नेम, तो जो भी आपके माँ का नाम है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे आपने कितनी तक पढ़ाई की है। इसके बाद यहाँ पर है पर्सनल ईमेल आईडी, तो जो भी आपका ईमेल आईडी है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है करंट रेसिडेंस टाइप, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आपका अपना मकान है तो आप यहाँ पर ऑन सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आप रेंट पर रहते हैं तो आप यहाँ पर रेंटेड सेलेक्ट करेंगे, या फिर कंपनी ने आपको मकान दिया है या फिर सरकार ने आपको मकान दिया है तो आप यहाँ पर कंपनी सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर number of years at current residence, तो आपने जो एड्रेस सेलेक्ट किया है उस एड्रेस पर आप कितने दिनों से रहते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है नेशनलिटी, तो आप यहाँ पर इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप सैलरी पर्सन है तो आप सैलरी को सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आपका खुद का बिजनेस है, खुद का जॉब है तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट कर लेंगे, या फिर आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉयर नेम, तो जो भी आपका नाम है आप यहाँ पर अपना नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर टाइप ऑफ इंडस्ट्री, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो भी कंपनी में आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह कंपनी का नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है number of years in service, तो आप कितने दिनों से जॉब करते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है डिजिग्नेशन, तो जो भी पद पर आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह पद का नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है नेट मंथली सैलरी, तो आप महीने में कितना रुपए कमाते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर ऑफिस एड्रेस डिटेल, तो जो भी ऑफिस में आप काम करते हैं या फिर जहाँ भी आप काम करते हैं उसका एड्रेस यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए नो सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पर भी नो सेलेक्ट किया हुआ है, तो आपको यहाँ पर नो सेलेक्ट रहने देना है। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर देखिए आपको क्रेडिट कार्ड शो किया जाएगा, जो भी आप क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल होंगे। यहाँ पर देखिए हमें पचहत्तर हजार रुपए का लिमिट दिया जा रहा है और जो भी हम क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल हैं यहाँ पर शो किया जा रहा है। तो जो भी आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं आप यहाँ से वह क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमें यहाँ पर एयू बैंक का लीड क्रेडिट कार्ड लेना है, क्योंकि एयू बैंक का लीड क्रेडिट कार्ड सबसे बेस्ट क्रेडिट कार्ड है। यह क्रेडिट कार्ड लेने पर ना तो कोई आपको ज्वाइनिंग फी लगेगा और ना ही कोई आपको एनुअल फी पे करने की जरूरत पड़ती है। यानी कि एयू बैंक का lead credit card lifetime free credit card है। तो हमने यहाँ पर लीड क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट कर लिया है। आप यहाँ पर कार्ड फी एंड बेनिफिट पर क्लिक करके कार्ड के बारे में और डिटेल में जानकारी ले सकते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं बताया जा रहा है कि यह card lifetime free credit card है, यानी कि यह क्रेडिट कार्ड लेने पर कोई भी आपको चार्ज नहीं लगेगा। इसके अलावा यहाँ पर और भी बेनिफिट के बारे में दिया हुआ है, तो आप यहाँ से बेनिफिट देख सकते हैं। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और प्रोसीड टू वीडियो केवाईसी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आ गया है और यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि वीडियो केवाईसी स्टार्ट करने से पहले आप अपने पास ओरिजिनल पैन कार्ड रखेंगे। इसके अलावा आप अपने पास व्हाइट पेपर यानी कि सादा कागज, साथ ही ब्लैक या फिर ब्लू पेन अपने पास रखेंगे, क्योंकि वीडियो केवाईसी के दौरान आपको सिग्नेचर करके दिखाना रहता है। अब यहाँ पर यदि अभी आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर click here to complete your KYC now पर क्लिक करेंगे। लेकिन यदि आप बाद में वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर click here to schedule a video call for later पर क्लिक कर लेंगे। आप यहाँ पर जैसे ही click here to complete your KYC now पर क्लिक करेंगे, आपका वीडियो केवाईसी स्टार्ट हो जाएगा और बैंक के कर्मचारी जो भी बैंक के एजेंट हैं आपको वीडियो कॉल के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट करेंगे। वीडियो केवाईसी के दौरान जो भी बैंक के कर्मचारी हैं आपसे जो भी सवाल करेंगे आप उसका आंसर देंगे और आपका यहाँ पर वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आपका वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपको इस तरीका से शो करेगा वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल, यानी कि हमारा वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आप ओके पर क्लिक कर लेंगे।
तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग AU small finance bank के लीड क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कार्ड अप्लाई करने के बाद जब आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद आपके घर के पते पर AU small finance bank की तरफ से क्रेडिट कार्ड सेंड कर दिया जाता है। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई भी एरर शो करता है तो कॉमेंट करना मत भूलिए, आपके कॉमेंट का जवाब हम जरूर देंगे। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Bye, take care.